Hello dear students, welcome back to our channel GyanLab. आज के सेशन में हम आपका inheritance and variation वाला जो चैप्टर है उसके आगे का पार्ट कंटिन्यू करेंगे। लास्ट सेशन में हमने क्या देखा? लास्ट टू लास्ट सेशन में हमने पढ़ा सेक्स लिंक्ड inheritance के बारे में, जहां पर दो टाइप के inheritance हमने पढ़े, X linked inheritance and Y linked inheritance. और लास्ट सेशन में हमने देखा एक्स लिंक्ड जीन्स या सेक्स लिंक्ड जीन्स के वजह से जो कैरेक्टर्स ट्रांसफर होते हैं, जैसे कि कलर ब्लाइंडनेस और हीमोफीलिया, तो इन दो क्रॉसेस के हमने एग्जाम्पल डिटेल में समझे। अब आज का सेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज के सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं, sex determination के बारे में। आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अब तक अगर आपने हमारे लाइव सेशन के लिए, जो हम लाइव लेक्चर्स कंडक्ट करेंगे उनके लिए अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन पर मैंने लिंक दी है जो दिवाली स्पेशल सरप्राइज है HSC स्टूडेंट्स के लिए, वो वीडियो देखो। उस वीडियो में हमने व्हाट्सएप नंबर प्रोवाइड किया है, उस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके आप अपना पैकेज जल्दी से जल्दी एनरोल कर लो, क्योंकि हम बहुत ही कम प्राइस में आपके लिए लाइव लेक्चर्स लेकर आए हैं। ओके, और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। अब आज के सेशन में हम क्या पढ़ेंगे, sex determination के बारे में। ऑलराइट, तो sex determination की थियोरी के पहले हम देख लेते हैं कि sex determination में क्या चीज़ें होती हैं और sex determination का मीनिंग क्या है। आपके टेक्स्ट बुक में जो थियोरी दिया गया है वो हम कवर करेंगे, पर मैं आपको पहले एक जनरल मीनिंग बताना चाहती हूँ कि sex determination मतलब क्या। सेक्स मतलब क्या होता है कि जो इंसान है, जो ह्यूमन है या जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, वो मेल है या फीमेल है, इसके बारे में पता करना। ओके, मेल या फीमेल के अलावा अगर वो कोई दूसरा सेक्स रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो एक जेनेटिक डिसऑर्डर होता है। क्या होता है वो? एक जेनेटिक या क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होता है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे कि ट्रांसजेंडर्स जो होते हैं उनके केस में क्या हो जाता है, उनके क्रोमोसोम्स में क्या हो जाता है, या एटसेट्रा एटसेट्रा। वो एक बहुत लंबा कहानी है, सो उसके बारे में हम बाद में समझने की कोशिश करेंगे। पर आपको बेसिक क्या पता होना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और फिलहाल करंट सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से कि sex determination मतलब क्या होता है, आ, पता करना। डिटर्मिनेशन मतलब पता करना। क्या पता करना? बच्चे का सेक्स पता करना। सेक्स पता करना मतलब क्या होता है कि उसका सेक्सुअल ऑर्गन कौन सा है, मतलब वो बच्चा मेल है या फीमेल है, बच्चे का सेक्सुअल ऑर्गन ह्यूमन का या लिविंग ऑर्गेनिज्म का, किसी का भी, एनिमल हो चाहे ह्यूमंस हो, किसी का भी सेक्सुअल ऑर्गन क्या है उस हिसाब से उसका सेक्स पता करना, इसको हम बोलते हैं sex determination. Sex determination के दो टाइप्स होते हैं, मतलब आप सेक्स पहचानने के लिए दो अलग अलग टाइप्स फॉलो कर सकते हैं। सो, हम जो पढ़ने वाले हैं that is genotypic and environmental factors. जो sex determination फाइंड आउट करने के लिए दो टाइप्स होते हैं, that is genotypic sex determination technique and environmental sex determination technique. Genotypic sex determination technique में हम क्रोमोसोम्स के बेसिस पर पढ़ेंगे। किसके बेसिस पर सेक्स डिटरमाइन करेंगे? क्रोमोसोम्स के बेसिस पर सेक्स डिटरमाइन करेंगे।
तो जीनोटिपिक में पहला एग्जाम्पल आता है मैमल्स का, sex determination of human beings. Human beings are nothing but mammals. ये हम बहुत शुरुआत से पढ़ते आ रहे हैं कि ह्यूमंस का sex determination कैसे होता है। ह्यूमंस के पास 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, जिसमें से 44 क्रोमोसोम्स ऑटोसोम्स होते हैं और दो chromosomes X and Y sex chromosomes होते हैं। तो अगर किसी ह्यूमन में या किसी ऑर्गेनिज्म में जो बच्चा पैदा हुआ है उसमें अगर दो एक्स क्रोमोसोम है तो वो बच्चा फीमेल है, और अगर किसी में एक एक्स और एक वाई क्रोमोसोम है तो वो बच्चा मेल है, ऐसा हम कंक्लूड करते हैं। So that is first type of genotypic sex determination which is done in mammals. Then the second type of sex determination done by genotypic method is in birds. Birds में भी सेम ह्यूमंस जैसा ही होता है, लेकिन बर्ड्स में हम अल्फ़ाबेट अलग यूज़ करते हैं और बर्ड्स में अपोजिट होता है, ह्यूमंस के अपोजिट। ह्यूमंस में क्या होता है, फीमेल में दो एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, लेकिन बर्ड्स में क्या होगा कि मेल में दो सेम क्रोमोसोम होंगे। मतलब बर्ड्स के लिए हमने दो अल्फ़ाबेट कौन से लिए हैं, जेड और डब्ल्यू। ह्यूमंस के लिए हमने एक्स और वाई लिया है और बर्ड्स के लिए हमने दो अल्फ़ाबेट लिए हैं, जेड और डब्ल्यू। तो जब आपके बर्ड्स में फीमेल अगर है तो फीमेल का क्रोमोसोम होगा जेड और डब्ल्यू, मतलब ह्यूमंस के अगेंस्ट, ह्यूमंस के अपोजिट। ह्यूमंस में फीमेल्स में एक्स एक्स होता है, लेकिन बर्ड्स में जेड डब्ल्यू होता है फीमेल में। तो जैसे ह्यूमंस में फीमेल में सेम क्रोमोसोम होते हैं, वैसे बर्ड्स में मेल में सेम क्रोमोसोम्स होते हैं। मतलब बर्ड्स में अगर जो मेल है उसके क्रोमोसोम जेड जेड रहेंगे और अगर फीमेल है तो उसके क्रोमोसोम जेड डब्ल्यू रहेंगे। और ह्यूमंस में क्या होता है, फीमेल में एक्स एक्स होता है और मेल में एक्स वाई होता है, तो अपोजिट है। ओके, ऑल राइट। और थर्ड टाइप जो आता है जीनोटिपिक sex determination कैटेगरी के अंदर, that is haplodiploid sex determination type. Haplodiploid में हम पढ़ेंगे अबाउट इंसेक्ट्स, मतलब जो हनी बीज होती है, मधुमक्खी जो हम बोलते हैं, उनका कैसे sex determination होता है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे हैप्लोडिप्लॉइड टाइप में। यहाँ पर रेशियो के बेसिस पे, मतलब हाफ क्रोमोसोम्स होंगे तो मेल और अगर डबल क्रोमोसोम्स होंगे तो फीमेल। इसके बारे में जब हम पढ़ेंगे तो आपको ये और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब सेकेंड टाइप जो आती है, this was genotypic method of sex determination जो हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, और ये है environmental method of sex determination. यहाँ पर आपकी टेक्स्ट बुक में जो दिया गया है वो लोकेशन डिपेंडेंट है। ब्लू बॉक्स, आपकी टेक्स्ट बुक में एक ब्लू बॉक्स दिया गया है, sex determination in honey bees के ऊपर एक ब्लू बॉक्स दिया गया है। वहां पर हमको लोकेशन डिपेंडेंट कैटेगरी बताई गई है। तो हमारे टेक्स्ट बुक में हमको क्या बोला गया है कि एक वर्म होता है, कौन सा worm? It belongs to kingdom Animalia Bonellia viridis. क्या कौन सी स्पीशीज है उस वर्म की? वायरिडिस स्पीशीज है। जीनस कौन सा है? बोनेलिया है। सो बोनेलिया वायरिडिस स्पीशीज का जो हमारा वर्म है, इसके जो लार्वे होते हैं, लार्वे मतलब छोटे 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 जो एग्स होते हैं इसके, वो लार्वे फ्लोटिंग होते हैं। फ्लोटिंग मतलब पानी के ऊपर तैरते रहते हैं। तो लोकेशन डिपेंडेंट बोला मतलब लोकेशन के हिसाब से कैसे डिसाइड होगा कि ये वर्म मेल होगा कि फीमेल होगा। तो अगर हमारा जो लार्वे है वो लार्वे अगर ओशन के फ्लोर पर, क्या बोल रही हूँ मैं, वो लार्वे अगर ओशन के फ्लोर पर जाकर सेटल हो जाता है तो वो बनेगा फीमेल। और अगर कोई लार्वे फीमेल की बॉडी के ऊपर चिपक जाता है, मतलब ऑलरेडी कोई फीमेल की बॉडी है ओशन फ्लोर पे और उस फीमेल बॉडी के ऊपर वो लार्वे चिपक गया है, तो वो लार्वे बन जाएगा मेल। मतलब this is very interesting magic of nature. इसीलिए हम बोलते हैं everything is not understood by science, this is nature, जो साइंस नहीं समझ पाया है और इसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, हम हार नहीं मानेंगे। और जो दूसरा एग्जाम्पल है आपकी टेक्स्ट बुक में नहीं दिया गया है, बट मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दे रही हूँ, ये नीट या, अ, एनसीईआरटी के सिलेबस में दिया हुआ है, temperature dependent environmental, uh, technique of sex determination. तो टेम्परेचर डिपेंडेंट में क्या होता है, अगर आपका टेम्परेचर कम है या टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो उसके वजह से भी आपका जो एग होगा या जो किसी भी एनिमल का जो एग होगा वो मेल या फीमेल में, अ, डेवलप हो सकता है। ओके, जैसे पानी को ले लो, अगर तुम पानी को ज़ीरो डिग्री पे रखोगे तो सेम पानी बर्फ बन जाएगा और उसी पानी को अगर हंड्रेड डिग्रीज पे रखोगे तो वो इवेपोरेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोनों ही चीज़ें अलग है, एक सॉलिड फॉर्म है, एक गैशियस फॉर्म है। उसी तरीके से जो एनिमल्स होते हैं स्पेशली रेप्टाइल्स, जैसे कि क्रोकोडाइल, एलिगेटर्स और टर्टल्स, उनके केसेस में क्या होता है, क्रोकोडाइल्स और एलिगेटर्स के केसेस में क्या होता है कि उनके जो एग होते हैं, क्रोकोडाइल और एलिगेटर्स के जो एग होते हैं, अगर उनको हम हाई टेम्परेचर पर इंक्यूबेट करें, इंक्यूबेट करना मतलब अ, आपने देखा होगा बच्चा जब हॉस्पिटल में पैदा होता है तो उसको एक कांच के बॉक्स के अंदर रखते हैं, तो उस कांच के बॉक्स को इंक्यूबेटर बोलते हैं। अगर आप आगे जाकर माइक्रोबायोलॉजी सब्जेक्ट में अपना ग्रेजुएशन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इंक्यूबेट, इंक्यूबेटर जैसे एक मशीन होती है जिसके अंदर हम ऐसा वातावरण बना के रखते हैं जहाँ पे कोई भी ऑर्गेनिज्म एकदम आराम से ग्रो हो सके। तो वो बच्चा जो कांच की मशीन के अंदर बंद होता है, वो एक्चुअली कांच की मशीन उसको कैसा एनवायरनमेंट देती है, जैसा एनवायरनमेंट उसको मदर के पेट के अंदर मिल रहा था, मतलब वार्म एनवायरनमेंट, सेफ एनवायरनमेंट। तो यहाँ पर हमको क्या बोला गया है कि जब आप क्रोकोडाइल या एलिगेटर के एग को हाई टेम्परेचर पर ग्रो करते हो या हाई टेम्परेचर उसको प्रोवाइड करते हो, इंक्यूबेट करते हो, तो वो अंडा फीमेल पैदा करेगा। और अगर आप क्रोकोडाइल्स या एलिगेटर्स के एग को लो टेम्परेचर पर इंक्यूबेट करते हो तो वो एग किस में कन्वर्ट हो जाएगा, मेल में कन्वर्ट हो जाएगा। This is magic of nature. ऐसे ही इसी हिसाब से टर्टल्स का भी है, अगर आप 32 डिग्रीज के ऊपर मेल्स के एग, अ, टर्टल्स के एग को क-, इंक्यूबेट करेंगे तो वो फीमेल बन जाएगा, और अगर 28 डिग्रीज के नीचे हम टर्टल्स के एग को इंक्यूबेट करेंगे तो वो मेल बन जाएगा। ओके, सो टर्टल्स का ये चेक कर लो, लेकिन आपको बेसिकली क्या समझना है कि sex determination के दो तरीके हैं, एक है जीनोटाइपिक मेथड, एक है एनवायरमेंटल मेथड। हमको सिलेबस में क्या दिया गया है, मैमल्स का sex determination मतलब human beings का, बर्ड्स का sex determination और इंसेक्ट्स का sex determination, that is haplodiploid type, जहां पर हम हनी बी का sex determination पढ़ेंगे।
और एनवायरमेंटल टाइप में हमको कौन सा दिया गया है, लोकेशन डिपेंडेंट। लोकेशन डिपेंडेंट मतलब पानी के ऊपर या पानी के नीचे लार्वे बैठेगा तो वो कैसे होगा। तो ओशन फ्लोर पे जब हमारा लार्वे ग्रो होगा तो वो फीमेल में कन्वर्ट होगा, और अगर इस फीमेल की बॉडी के ऊपर कोई दूसरा लार्वे आके अटैच हो जाए तो वो दूसरा वाला लार्वे मेल बन जाएगा। मतलब जो लार्वे फीमेल की बॉडी पर बैठेगा वो लार्वे फीमेल की बॉडी के ऊपर पैरासाइट का काम करेगा। हम जब बोनेलिया वायरिडिस का पैराग्राफ पढ़ेंगे तब आपको ये चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। So this is basic introduction about sex determination. Now let us start with our actual concept of sex determination. All right, तो हम फटाक से sex determination का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। हमने पहला मतलब पहले ही आपको इसका आधा पार्ट बता दिया है, आगे देखो क्या बताया गया है। So sex determination, the mechanism by which sex is established, established मतलब पहचानना, ओके, नोन होना। So the mechanism by which sex is determined और established, it is termed as sex determination. तो मतलब जिस प्रोसेस से हम किसी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म का सेक्स पहचान सकते हैं उस प्रोसेस को हम बोलते हैं sex determination. The term sex refers to sexual phenotype. ये लाइन को अंडरलाइन करो, किस किसी भी इंडिविजुअल का सेक्स मतलब क्या होता है, तो उस मतलब जिस इंडिविजुअल के बॉडी में जो सेक्सुअल ऑर्गन होगा उस इंडिविजुअल का सेक्स वही होगा। जैसे समझो किसी इंडिविजुअल सेक्सुअल ऑर्गेनिज्म के अंदर, देखो आगे बताया गया, या मैं अपना एग्जांपल नहीं दूंगी, टेक्स्ट बुक में ही दिया गया है। The term sex refers to sexual phenotype, मतलब in some species both male and female reproductive organs are present in same organism. क्या बोला गया है हमको यहाँ पर कि कुछ ऐसी स्पीशीज होती हैं जहाँ पर कि उस इंडिविजुअल के अंदर दोनों ऑर्गन होंगे, मेल का ऑर्गन भी होगा और फीमेल का भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा। तो ऐसे स्पीशीज को हम क्या बोलेंगे, हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल। क्या बोलेंगे ऐसे स्पीशीज को हम? It is described as bisexual और हर्माफ्रोडाइट और मोनोएशियस। आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था किंगडम एनिमेलिया में कि जो किंगडम अर्थ एनिलिडा होता है, अर्थवर्म, अर्थवर्म जो होते हैं वो कैसे होते हैं, अर्थवर्म और स्नेल्स कैसे होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट मतलब इनमें मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होता है और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होता है, तो इनको हम बोलते हैं बाइसेक्सुअल। क्या बोलते हैं इनको हम? बाइसेक्सुअल। और हमने हमारे फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था एक टर्म मोनोएशियस और डाइएशियस, आपको याद होगा रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स में हमने यह टर्म पढ़ा था, मोनोएशियस और डाइएशियस। मोनोएशियस मतलब क्या होता है, दोनों ऑर्गन एक ही बॉडी में, मोनो मतलब सिंगल बॉडी, तो एक ही इंडिविजुअल है उसकी बॉडी में आपको दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन देखने को मिल रहे हैं, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी। तो उस इंडिविजुअल को हम बोलेंगे बाइसेक्सुअल क्योंकि दोनों सेक्सुअल ऑर्गन है उसकी बॉडी में, या तो फिर उसको हम बोल सकते हैं हर्माफ्रोडाइट या उसको हम बोल सकते हैं मोनोएशियस। तो ये है उस ऑर्गेनिज्म का सेक्सुअल फिनोटाइप। फिनोटाइप मतलब क्या होता है, ऐसा कैरेक्टर जो दिख कर आए। तो जो जो सेक्सुअल ऑर्गन दिख रहा है उसको हम बोलेंगे सेक्स। और क्या दिख रहा है हमको कि किसी इंडिविजुअल में दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के साथ साथ फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी है, तो उस इंडिविजुअल को हम बोलेंगे बाइसेक्सुअल और हर्माफ्रोडाइट या मोनोएशियस। और अगर दूसरी, दूसरा एक एग्जाम्पल लें, on the other hand some species in which the organism has either male और female reproductive organ, it is said to be dioecious और यूनिसेक्सुअल। और अगर हम दूसरा जनरल एग्जाम्पल लें जिसकी मेजॉरिटी ज़्यादा है, तो कुछ स्पीशीज़ ऐसी होती है, मतलब ज़्यादातर स्पीशीज़ ऐसी होती हैं जिनके एक इंडिविजुअल की एक बॉडी में एक ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा, मतलब या तो उसकी बॉडी में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा या तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा, और फिर उस इंडिविजुअल को हम बोलेंगे यूनिसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल मतलब क्या होता है, उसकी बॉडी में एक ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, या तो मेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है या तो फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, तो उसको आप यूनिसेक्सुअल बोल सकते हो या मोनो डायएशियस बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो, यूनिसेक्सुअल या डायएशियस। ह्यूमंस आर डायएशियस। और अगर हम ह्यूमंस का एग्जांपल लें तो ह्यूमंस ज़्यादातर कैसे होते हैं, डायएशियस होते हैं। वन इन अ मिलियन कोई ऐसा केस होता है, वन इन अ मिलियन कोई ऐसा केस होता है लाखों में कि किसी की बॉडी में दो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं, मतलब वजाइना भी और पीनस भी। तो लेकिन ये दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं होते हैं। वजाइना का सिर्फ छोटा सा ओपनिंग देखने को मिलेगा और अनडेवलप्ड पीनस देखने को मिल सकता है। तो फिर आगे जाकर सर्जरी, एक तो ऐसे लोगों को क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स बहुत होते हैं, उनके हार्मोनल इश्यूज बहुत होते हैं, तो उनका सर्वाइवल रेट कम हो जाता है। लेकिन अगर समझो वो इंसान सर्वाइव कर भी जाता है नॉर्मल कंडीशंस में, तो उसको आगे जाकर वो सर्जरी करवा के अपने आप को यूनिसेक्सुअल बना लेता है। पर ये बहुत रेयर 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 सबसे रेयर केसेस है, वन इन अ मिलियन में ऐसा होता है। सो आप ऐसा कंसिडर करके चल सकते हो कि ह्यूमंस आर डायएशियस, मतलब ह्यूमंस में या तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है बॉडी में या तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। ओके, देखो सेक्स और जेंडर दो अलग अलग चीजें हैं। सेक्स मतलब क्या होता है कि आपके बॉडी में कौन सा रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मतलब पीनस है कि वजाइना है। और जेंडर मतलब क्या होता है कि आप कैसा फील करते हो। जैसे अगर मैं ट्रांसजेंडर्स का एग्जाम्पल लूं तो कोई फीमेल अगर है, मतलब उसकी बॉडी में वजाइना है, वो फीमेल है, बाहर से वो फीमेल दिख रही है, लेकिन उसकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो उसको मेल्स वाली फीलिंग आएगी, तो फिर वो अपना जेंडर मेल बता सकती है। सेक्स और जेंडर ये दोनों अलग अलग चीज़ें, आप लोग ये चीज़ें समझने के लिए बहुत छोटे हो, लेकिन कॉमन सेंस के लिए ये चीज़ अपने दिमाग में रखो कि सेक्स और जेंडर दोनों सेम नहीं है। सेक्स, जेंडर और सेक्सुअलिटी ये अलग अलग कॉन्सेप्ट हैं। तो से, आपको सिर्फ सेक्स समझना है। सेक्स मतलब क्या होता है कि इस रिप्रोड-, इस इंडिविजुअल में कौन सा रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मेल वाला रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है तो इसकी सेक्सुअलिटी मतलब इसका जो सेक्स होगा वो होगा मेल, और अगर इसकी बॉडी में फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है तो इसका सेक्स होगा फीमेल। ओके, और अगर दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है तो बाइसेक्सुअल या हर्माफ्रोडाइट। समझ में आया यहाँ तक पक्का? इतना पार्ट अच्छे से समझो, बाकी चीजें साइड में रखो। वो आगे जैसे जैसे आप बड़े होगे, जैसे जैसे आपका होराइजन बढ़ेगा, कॉन्सेप्ट बढ़ेगा, आपको अपने आप समझ में आने लगेंगी चीज़ें। ओके, ऑल राइट। अब आगे आपको नेक्स्ट पैराग्राफ में एक एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया गया है जो जर्मन के बायोलॉजिस्ट थे सर हेंकिंग इन 1891, वो स्पर्मेटोजेनेसिस के ऊपर स्टडी कर रहे थे। स्पर्मेटोजेनेसिस मतलब क्या होता है, हमने सेकेंड चैप्टर में ये प्रोसेस पढ़ा है। Spermatogenesis means formation and development of sperms. तो while studying spermatogenesis of squash bug, squash bug मतलब एक तरीके का इंसेक्ट है, वो एक तरीके का फ्लाई है। So while studying spermatogenesis of the squash bug Anasa tristis, he noted that uh, sir मतलब ये हेंकिंग इन साइंटिस्ट को क्या दिखाई दिया, He noted that 50% of the sperms receive the unpaired chromosomes while the 50% while the other 50% sperm do not receive it. तो इन, इन्होंने क्या देखा कि आधे स्पर्म्स को ही क्रोमोसोम्स मिल रहे हैं, अनपेयर्ड क्रोमोसोम्स, क्योंकि स्पर्म्स कैसे होते हैं, हेप्लॉइड होते हैं। कैसे होते हैं, हेप्लॉइड। हेप्लॉइड मतलब एक ही क्रोमोसोम, डिप्लॉइड मतलब दो क्रोमोसोम मिला के एक पेयर बनेगा। ओके, सो इन्होंने क्या देखा कि स्पर्म्स 50% स्पर्म्स को एक क्रोमोसोम मिल रहा है और बाकी के 50% स्पर्म्स में कुछ भी नहीं जा रहा है। तो जिन स्पर्म्स के अंदर क्रोमोसोम्स जा रहे हैं उन क्रोमोसोम्स को इन्होंने नाम दिया एक्स बॉडी। क्या नाम दिया इन्होंने उन, उन क्रोमो नहीं, जिन स्पर्म्स के अंदर क्रोमोसोम्स जा रहे थे वो तो वाई क्रोमोसोम थे, लेकिन जिन स्पर्म्स के अंदर कुछ भी नहीं जा रहा था उनको इन्होंने नाम दिया एक्स बॉडी। तो आगे जाके इनको क्या पता चला, Henking gave name to this structure as the X body but he could not explain its role in sex determination. तो उन्होंने थोड़े टाइम के लिए, मतलब देखो स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में जब वो स्टडी कर रहे थे तो उन्होंने क्या देखा कि 50% स्पर्म्स के अंदर क्रोमोसोम्स गए, हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स, और बाकी के बचे 50% क्रोमोसोम्स के अंदर क्रोमोसोम्स, बाकी के बचे 50% स्पर्म्स के अंदर कोई क्रोमोसोम नहीं गए। तो उन्होंने उन स्पर्म्स को नाम दे दिया एक्स बॉडी। ओके, उनको पता नहीं था कि ये खाली स्पर्म्स को मैं क्या बुलाऊं क्योंकि इनके अंदर कोई क्रोमोसोम नहीं गया, ऐसा उनको लग रहा था। Okay, Henking gave a name to this structure as X body, but he could not explain its role in sex determination. और उनको समझ में नहीं आ रहा था कि मैं ये बाकी के बचे 50% स्पर्म्स का रोल कैसे कनेक्ट करूं sex determination प्रोसेस से। वो तो धीरे धीरे करके बहुत साल के बाद जब दूसरे साइंटिस्ट ने स्टडी किया, उन्होंने sex determination की टेक्निक जब निकाली, तो further investigations by other scientist led to conclusion that the X body of the Henking was in fact a X chromosome and gave the name X chromosome. तो एक्स क्रोमोसोम ये कहाँ से नाम आया, हेंकिंग के वजह से आया, क्योंकि जब हेंकिंग एक इंसेक्ट के ऊपर स्टडी कर रहे थे तो उन्होंने क्या देखा था कि उस इंसेक्ट के 50% स्पर्म्स में सिर्फ अनपेयर्ड क्रोमोसोम्स जा रहे हैं, हेप्लॉइड क्रोमोसोम्स जा रहे हैं, और बाकी के 50% स्पर्म्स में कुछ भी नहीं है। तो इन स्पर्म्स को उन्होंने नाम दे दिया एक्स बॉडी। और आगे जाके जब बाकी के साइंटिस्ट ने इन स्पर्म्स के ऊपर स्टडी की तो उन्हें पता चला कि sex determination के लिए ये दोनों क्रोमोसोम इंपॉर्टेंट है। ओके, और फिर उन्होंने नाम दिया उन दूसरे क्रोमोसोम्स को एक्स क्रोमोसोम। क्या नाम दिया उन्होंने? X chromosome. तो इस तरीके से ह्यूमंस में दो क्रोमोसोम्स इंपॉर्टेंट होते हैं sex determination के लिए, X chromosome and Y chromosome. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इस कॉन्सेप्ट के ऊपर ज़्यादा अपना दिमाग मत लगाओ, सिर्फ इतना याद रखो कि हैंकिंग ने कौन से इंसेक्ट के ऊपर अपना स्टडी किया था, क्योंकि एक बहुत ही डिटेल्ड स्टडी है। ओके, इतना ईजी नहीं है जितना ईजी यहाँ पर दिया गया है। तो हैंकिंग ने क्रोमोसोम के ऊपर स्टडी की और उन्होंने अपनी स्टडी का कंक्लूजन आगे जाके दूसरे साइंटिस्ट ने बताया कि X chromosome is responsible for sex determination. तो अब देखो आगे क्या बताया गया है। First example genotypic sex determination का फर्स्ट एग्जाम्पल जो हमने देखा था मैमल्स, उसका यहाँ पर हमको एक्सप्लेनेशन दिया है। So sex determination in human beings. चलिए देखते हैं ह्यूमन बींग्स में कैसे sex determination होता है। The chromosomal mechanism of sex determination in human beings is X X X Y type. पहला पॉइंट आपको क्या बोला गया है कि ह्यूमन बींग्स में कितने, चलो आप मुझे बताओ ह्यूमन बींग्स में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। 46 क्रोमोसोम्स दो पार्ट में डिवाइडेड है, 44 autosomes and 2 sex chromosomes. 2 chromosomes कौन से हैं? सेक्स क्रोमोसोम्स, एक है एक्स और एक है Y. Okay, so this is X chromosome, this is Y chromosome. So हमको क्या बोला गया यहाँ पर, the chromosomal mechanism of sex determination in human beings is X X X Y type. दो अलग अलग टाइप के क्रोमोसोम्स यूज हो रहे हैं, एक एक्स एक्स और एक X Y type. Okay, in human beings the nucleus of each somatic cell contains 46 chromosomes. अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो हमारे बॉडी में जितने भी सोमैटिक सेल्स है, सोमैटिक सेल्स मतलब entire body cells, germ cells को छोड़कर, मतलब स्पर्म और ओव्यूल्स या ओवरी को छोड़कर हमारे बॉडी के सारे सेल्स में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? हर एक सेल में 46 क्रोमोसोम होते हैं। So in human beings the nucleus of each somatic cell contains 46 chromosomes और 23 pairs of chromosomes. आप 46 क्रोमोसोम बोलो या 23 पेयर्स बोलो, बात तो एक ही है। मैं दो चप्पल बोलूँ या एक जोड़ी बोलूँ, वही हो जाता है। Okay, out of these 22 pair of autosomes and 1 pair of sex chromosomes. और ये जो 46 क्रोमोसोम्स हैं या 23 पेयर क्रोमोसोम्स जो हैं, इसमें से 22 पेयर्स क्या है? ऑटोसोम्स हैं, और 1 पेयर क्या है? सेक्स क्रोमोसोम है। Human female has a pair of X X. अगर मैं फीमेल की बात करूं, किसकी बात करूं? अगर मैं ह्यूमन फीमेल की बात करूं तो ह्यूमन फीमेल में कौन सा टाइप का क्रोमोसोम हमको देखने को मिलता है? X x. और अगर मैं मेल की बात करूं तो मेल में कौन सा क्रोमोसोम का टाइप हमको देखने को मिलता है? X Y. So human female has a pair of X X home homomorphic sex chromosome while male has XY heteromorphic sex chromosome. देखो दो वर्ड्स यहाँ पर नए यूज किए गए हैं। ह्यूमन फीमेल में होमोमॉर्फिक सेक्स क्रोमोसोम है। कौन से क्रोमोसोम है? होमोमॉर्फिक। होमो मतलब क्या होता है? सेम, एंड मॉर्फिक मतलब स्ट्रक्चर। तो जैसा स्ट्रक्चर इस एक्स का रहेगा वैसा ही स्ट्रक्चर दूसरे एक्स का रहेगा, इसीलिए दोनों सेम है, इसीलिए इन दोनों क्रोमोसोम को हम बोलते हैं होमोमॉर्फिक क्रोमोसोम। क्या बोलते हैं इनको हम? Homomorphic chromosome. और जो दूसरा है एक्स वाई, तो जैसे अगर एक्स का स्ट्रक्चर ऐसा है तो वाई का स्ट्रक्चर अलग है, दोनों के जीन्स अलग होंगे, दोनों का स्ट्रक्चर अलग होगा, दोनों के फंक्शंस अलग होंगे, इसीलिए इसको बोला गया है हेट्रोमॉर्फिक क्रोमोसोम। तो फीमेल में कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं? होमोमॉर्फिक सेक्स क्रोमोसोम। और मेल में कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं? Heteromorphic sex chromosome. Female chromosomes are X X and male chromosomes are Y X Y type. Okay, all right. Thus genotype of female is equals to 44 autosomes plus X X. देखो फीमेल्स का जीनोटाइप कैसे बताया गया है, फीमेल्स की बॉडी में 44 ऑटोसोम्स होंगे जो मेल्स में भी होंगे, लेकिन फीमेल की बॉडी में सेक्स क्रोमोसोम कैसा होगा? 44 प्लस एक्स एक्स, मतलब जो सेक्स क्रोमोसोम होगा वो सेम टाइप का होगा। सो 44 plus X X, okay. And male का जीनोटाइप कैसा होगा? 44 autosomes plus 1 X plus 1 Y, okay. मतलब मेल्स में एक लिंकेज ग्रुप एक्स्ट्रा है। हमने ये सेशन में पढ़ा था, बहुत पहले ये सेशन में हमने पढ़ा था लिंकेज ग्रुप के बारे में, जब हम पढ़ रहे थे कि ह्यूमंस में लिंकेज ग्रुप्स कैसे डिवाइडेड हैं। फीमेल के पास 23 लिंकेज ग्रुप्स है क्योंकि उसके 22 ऑटोसोम्स हैं, फीमेल के 22 पेयर ऑफ ऑटोसोम्स हैं और 1 पेयर ऑफ सेक्स क्रोमोसोम है, और ये सेक्स क्रोमोसोम जो है ये दोनों सेम टाइप का है, एक्स एक्स है, इसीलिए फीमेल्स में 23 लिंकेज ग्रुप्स होते हैं। लेकिन मेल का कैसे यहाँ पर सीन है कि मेल्स के 22 पेयर ऑफ ऑटोसोम्स होते हैं, लेकिन उनका सेक्स क्रोमोसोम अलग अलग टाइप में डिवाइडेड है। एक एक्स क्रोमोसोम होता है और एक वाई क्रोमोसोम होता है, और ये दोनों मिल के मेल का सेक्स क्रोमोसोम बनाते हैं। तो टोटल कितने लिंकेज ग्रुप्स हो गए? ये 22 लिंकेज ग्रुप्स प्लस ये एक प्लस ये एक, तो टोटल कितने लिंकेज ग्रुप्स हो गए मेल में? 24 लिंकेज ग्रुप्स। ये एक्सेप्शन आपको याद रखना है, आपके नीट में ये पूछा जा सकता है। Okay, so genotype is of female is 44 autosomes plus XY and genotype of male is 44 autosomes plus 1X plus 1Y. Okay. During gamete formation in male, the diploid germ cell in testis. अब ध्यान से सुनो ये क्या दिया गया है। जब मेल्स में गैमेट फॉर्म होता है, क्या फॉर्म होता है? गैमेट मतलब sperms. So during gamete formation in male, the diploid germ cells in testis undergo spermatogenesis. जब मेल्स में गैमेट फॉर्मेशन होता है तो जो टेस्टिस है, मेल का जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है टेस्टिस, जहां से स्पर्म्स बनते हैं, दैट अंडरगो स्पर्मेटोजेनेसिस। वो टेस्टिस क्या करता है, वो स्पर्म्स बनाने लग जाता है। टेस्टिस का काम है स्पर्म्स बनाना। To produce two type of haploid sperms. 50% sperms contain 22 autosomes and X chromosome, while fifty, uh, 50% sperms contain 22 autosomes and Y chromosome. देखो क्या बोला गया है हमको, यहाँ पर हैंकिंग का एक्सपेरिमेंट आता है। हैंकिंग ने हमको क्या बताया था, रुको मैं ये इरेज कर देती हूँ। हैंकिंग जिस एक्सपेरिमेंट के ऊपर स्टडी कर रहे थे, जिस इंसेक्ट के ऊपर, उन इंसेक्ट के उन्होंने 50% स्पर्म्स लिए दो अलग अलग कैटेगरीज में, 50-50, ओके। तो उन्होंने क्या देखा कि इस 50% स्पर्म्स में एक एक्स क्रोमोसोम है, अ, मतलब एक, एक कोई तो एक क्रोमोसोम है, ओके, अ, समझ लो वाई क्रोमोसोम है, इसमें कौन सा क्रोमोसोम है, वाई क्रोमोसोम है। और बाकी के बचे 50% स्पर्म्स में, मैं हैंकिंग के एक्सपेरिमेंट की बात कर रही हूँ, किसकी बात कर रही हूँ, हैंकिंग के एक्सपेरिमेंट की बात कर रही हूँ। तो हैंकिंग ने हमको क्या बताया कि जो आधे 50% स्पर्म्स हैं उन स्पर्म्स में ऑटोसोम्स तो है ही, मतलब जो बेसिक क्रोमोसोम्स होते हैं वो तो दोनों में प्रेजेंट है, बेसिक क्रोमोसोम्स दोनों में प्रेजेंट है, दोनों स्पर्म्स में, इन 50% में भी और इन 50% में भी। लेकिन पहले वाले 50% में ऑटोसोम्स के साथ एक सेक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है और दूसरे वाले पेयर में ऑटोसोम्स के साथ और एक कोई तो क्रोमोसोम प्रेजेंट है, लेकिन वो क्रोमोसोम कौन सा है पता नहीं। तो इस क्रोमोसोम को उन्होंने क्या नाम दिया था, एक्स बॉडी। क्या नाम दिया था उन्होंने एक्स क्रोमोसोम को, एक्स बॉडी। और आगे जाके यही एक्स बॉडी का नाम क्या पड़ा, एक्स क्रोमोसोम पड़ा, जो फर्दर साइंटिस्ट ने हमको एक्सप्लेन किया। आई होप अब आपको हैंकिंग का एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया होगा। तो इसी तरीके से ह्यूमंस का जब हम sex determination करते हैं तो वहाँ पर हमको क्या एक्सप्लेन किया गया है कि ह्यूमन के जो स्पर्म्स होते हैं कहाँ बनते हैं, टेस्टिस के अंदर। देखो ह्यूमन का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है टेस्टिस, वहाँ पर स्पर्म्स बनना स्टार्ट होते हैं और डेवलप होते हैं। और इस टेस्टिस के अंदर जो स्पर्म्स बनते हैं वो स्पर्म्स दो पार्ट में डिवाइड किए जाते हैं, ओके। 50% स्पर्म्स, देखो टेस्टिस में जो स्पर्म्स बन रहे हैं, टेस्टिस में जो स्पर्म्स बन रहे हैं उनमें के जो स्पर्म्स हैं 50% स्पर्म्स, 50% स्पर्म्स, मतलब जितने भी स्पर्म्स होंगे, समझो 2 मिलियन स्पर्म है एक टेस्टिस में, तो मैंने उसको 1 मिलियन 1 मिलियन में ऐसा डिवाइड कर दिया एक टेस्टिस के स्पर्म को, ओके। सो 50% स्पर्म्स में क्या होगा, दोनों स्पर्म्स में ऑटोसोम्स होंगे। दोनों स्पर्म्स में कॉमन क्या चीज़ें होंगी, दोनों स्पर्म्स में 22 पेयर ऑटोसोम्स होंगे। दोनों स्पर्म्स में क्या होंगे, 22 पेयर ऑटोसोम्स होंगे, ओके, 22 पेयर ऑटोसोम्स। लेकिन इस 50% स्पर्म में 22 पेयर ऑटोसोम के साथ एक क्या होगा, एक्स क्रोमोसोम होगा।
और बाकी के 50% स्पर्म्स में 22 पेयर ऑटोसोम्स के साथ क्या होगा, एक वाई क्रोमोसोम होगा। स्पर्म्स कैसे होते हैं, हेप्लॉइड होते हैं। गैमेट्स हमेशा कैसे होते हैं, sperm, sperm is nothing but male gamete. तो गैमेट हमेशा कैसे होते हैं, हेप्लॉइड। हेप्लॉइड मतलब क्या होता है कि पेयर नहीं, यहाँ पर पेयर नहीं आएगा, सिर्फ सिंगल सिंगल आएंगे। ओके, सो गैमेट्स कैसे होते हैं, हेप्लॉइड। हेप्लॉइड मतलब half set of chromosome. Half set बोला मतलब 23, फुल सेट बोला मतलब 46। ओके, सो जो टेस्टिस के अंदर स्पर्म्स बन रहे हैं उन स्पर्म्स को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक टेस्टिस के अंदर इमेजिन करो कि 1 मिलियन स्पर्म्स बन रहे हैं, तो उसको मैं हाफ हाफ में अगर डिवाइड कर दूं, 50% कर दूं उन टोटल, टोटल स्पर्म्स का, तो जो फर्स्ट 50% होगा उन स्पर्म्स में ऑटोसोम्स होंगे 22 ऑटोसोम्स और एक कोई तो सेक्स क्रोमोसोम होगा। कौन सा सेक्स क्रोमोसोम हो सकता है, एक्स हो सकता है। तो बाकी के बचे जो 50% स्पर्म्स होंगे उनमें ऑटोसोम्स कॉमन होंगे, लेकिन जो दूसरा सेक्स क्रोमोसोम होगा वो प्रेजेंट होगा। अगर इस 50% स्पर्म में एक्स क्रोमोसोम है तो इस 50% वाले स्पर्म्स में वाई क्रोमोसोम होगा। तो यही हमको यहाँ पर बताया गया है। <clears throat> During gamete formation in male, the diploid germ cell in testis undergoes spermatogenesis to produce two type of haploid sperms, two types of haploid sperms. 50% sperms contain 22 autosome and X chromosome and remaining 50% sperm contain 22 autosomes and Y chromosome. तो यही हमको बताया गया है। अब आगे जाके फीमेल का क्या बोला गया है, in female the diploid germ cells in ovaries undergo oogenesis. जैसे मेल में टेस्टिस के अंदर स्पर्म्स बनते हैं, वैसे फीमेल्स में ओवरी के अंदर एग्स बनते हैं। So in female diploid germ cells in ovaries they undergo oogenesis to produce only one type of egg. Female में एक ही टाइप का एग बनता है क्योंकि फीमेल के पास कौन से टाइप का क्रोमोसोम होता है, X X. So all eggs contain, female के सारे एग्स क्या कंटेन करते हैं, all eggs of female contain 22 autosomes and 1 X chromosome. Female के एग्स में कौन सा क्रोमोसोम होगा, 22 ऑटोसोम्स होंगे और एक एक्स क्रोमोसोम होगा। रुको मैं यहाँ पर ऊपर लिखती हूँ, यस सी, ये जो फीमेल है इसका जो ओवरी है, ओवरी के अंदर जो एग्स बनेंगे उन एग्स में क्या होगा, 22 ऑटोसोम्स होंगे और एक एक्स क्रोमोसोम होगा, क्योंकि फीमेल के पास X X type of chromosome ही होता है, उसके पास कोई अलग क्रोमोसोम नहीं होता है। तो मेल के गैमेट्स दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, लेकिन फीमेल के गैमेट्स एक ही टाइप में रहते हैं, and that is it contains 22 autosome and 1 X chromosome. Okay, so if sperm containing X chromosome fertilizes egg, then diploid zygote is formed and that grows into a female child. अब आपको यहाँ पर क्रॉस करना है, तो देखो आपको आपके टेक्स्ट बुक में एक पिक्चर बताई गई है, ये बहुत सिंपल क्रॉस है, हमने कितनी बार किया है। अब आप टेक्स्ट बुक के डायग्राम के मदद से देखो, क्या देखो क्या बोला गया है हमको यहाँ पर, If sperm containing X chromosome, क्या बोला गया है, अगर हम ये वाला स्पर्म लें, एक्स क्रोमोसोम वाला स्पर्म लें, if sperm containing X chromosome fertilizes with the female, तो जाइगोट कैसा बनेगा? समझो अगर मैं मेल का ये वाला स्पर्म ले रही हूँ, मेल का ये वाला स्पर्म ले रही हूँ, ये 50% में से एक स्पर्म ले रही हूँ और ये स्पर्म मेरे फीमेल के साथ फर्टिलाइज हो रहा है, तो जो बच्चा होगा ये क्या है मेरा, ये मेरा जाइगोट है। क्या है ये मेरा? जाइगोट है। अगर मैं मेल के इस 50% में से एक स्पर्म ले रही हूँ और इस स्पर्म को मैं फीमेल के साथ फर्टिलाइज कर रही हूँ, तो फीमेल का एक एक्स क्रोमोसोम और मेल का एक, एक एक्स क्रोमोसोम मिलके मुझे डिप्लॉइड जाइगोट देगा। जाइगोट हमेशा कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है। तो ये डिप्लॉइड जाइगोट का सेक्स क्या होगा? फीमेल होगा। क्या होगा ये डिप्लॉइड जाइगोट का सेक्स? फीमेल, क्योंकि इसमें कौन से क्रोमोसोम है? X X chromosome. सो देखो क्या बोला गया हमको इधर पे, if sperm containing X chromosome fertilizes egg और ovum then diploid zygote is formed. क्या बनता है? एक यहाँ से क्रोमोसोम, एक यहाँ से क्रोमोसोम, तो डिप्लॉइड जाइगोट बनता है and that grows into a female child. और अगर हम अपोजिट करें, if if sperm containing Y chromosome, अगर मैं इस कैटेगरी का एक स्पर्म लूँ, मैंने इस टाइप का स्पर्म लिया तो मुझे फीमेल मिला। अब अगर मैं इस टाइप का स्पर्म लूँ तो यहाँ वाले स्पर्म से क्या आएगा, कौन सा क्रोमोसोम आएगा? वाई क्रोमोसोम आएगा। और जब ये वाई क्रोमोसोम इस फीमेल के साथ फर्टिलाइज होगा तो बच्चा क्या होगा? बच्चा मेल पैदा होगा। क्या बच्चा पैदा होगा? मेल पैदा होगा। So if sperm containing Y chromosome fertilizes the egg, then the diploid zygote is formed that grows into a male child. Okay, तो बच्चा मेल है कि फीमेल है, मतलब लेडी को जो माँ है उसको लड़का पैदा होने वाला है कि लड़की पैदा होने वाली है, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये मेल क्रोमोसोम्स के ऊपर डिपेंड करता है, मतलब स्पर्म्स के ऊपर डिपेंड करता है कि मेल के पास से कौन सा स्पर्म आया है, एक्स क्रोमोसोम वाला स्पर्म आया है कि वाई क्रोमोसोम वाला स्पर्म आया है। और ऑनेस्टली ये मेल्स के हाथ में नहीं होता है कि मैं अपना एक्स क्रोमोसोम वाला स्पर्म ही भेजूं या वाई क्रोमोसोम वाला स्पर्म ही भेजूं। देखो इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहां पर अभी भी बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है गर्ल्स और बॉयज़ के बीच में। बहुत बार फीमेल फीटिसाइड कर दिया जाता है। आपने सुना होगा कि जो फीमेल फीटस होती है उसको वुम्ब के अंदर ही किल कर दिया जाता है। तो ऐसा इसीलिए इंडिया में sex determination ये इलीगल है। मतलब इंडिया में आप बच्चा पैदा होने से पहले पता नहीं करवा सकते कि लड़का हो रहा होने वाला है या लड़की होने वाली है, और अगर कोई डॉक्टर ऐसा करता है तो वो इलीगल है, उसको फाइन लगेगा, उसको जेल में डाल दिया जाएगा। तो बेसिकली और इंडिया में ना, मतलब इंडिया ऐसी बहुत सारी कंट्रीज है, नॉट ओनली इंडिया बट बहुत सारी ऐसी कंट्रीज है जहाँ पर औरतों को दोषी माना जाता है, विमेन को दोषी माना जाता है कि तुम लड़का पैदा नहीं कर सकती। बट टेक्निकली देखा जाए तो फीमेल्स के हाथ में कुछ नहीं होता है। फीमेल के पास तो एक ही टाइप का क्रोमोसोम है, वो जाइगोट को सिर्फ एक्स क्रोमोसोम ही दे सकती है। लेकिन बच्चा मेल होगा कि फीमेल होगा ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? मेन के ऊपर, मतलब स्पर्म्स के ऊपर। अगर आदमियों में से ये वाला स्पर्म आया, ये फर्स्ट 50% वाला स्पर्म आया, तो वो अपना एक्स क्रोमोसोम दे रहा है और ये एक्स क्रोमोसोम फीमेल के एग के साथ मिलके फीमेल बनाएगा। और अगर हम मेल्स का ये वाला स्पर्म ले रहे हैं जहाँ पर वाई क्रोमोसोम है तो वो मेल प्रोड्यूस करेगा। So it all depends upon males कि बच्चा मेल पैदा होगा कि फीमेल पैदा होगी। ओके, सो दिस इंडिकेट्स, देखो आपके टेक्स्ट बुक में जो क्रॉस बताया गया है वो फोटो भी देख लो, एक मेल है एक फीमेल है, दोनों के बीच में जब क्रॉस होता है, मतलब पहले मियोसिस होता है, मियोसिस के वजह से गैमेट्स फॉर्म होते हैं। ओके, फिर गैमेट्स होने के बाद फर्टिलाइजेशन हो रहा है, फर्टिलाइजेशन होगा तो हमको क्या कंडीशंस होंगी, हमको या तो फीमेल्स मिलेंगी दो या तो दो मेल्स मिलेंगे। Okay, depending upon the gamete. Simple सा क्रॉस बताया गया है, ये क्रॉस आपको क्लियर हो जाना चाहिए। समझ में आई बात? तो बच्चा मेल पैदा होगा कि फीमेल पैदा होगा वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो स्पर्म्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो देखो आगे वाले पैराग्राफ में क्या बताया गया है, this indicates that the sex of a child depends on the type of sperm. बच्चे का सेक्स किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, मतलब बच्चा मेल है कि फीमेल है, ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, it depends upon the sperm. इसमें एक्चुअली आदमियों की भी कोई गलती नहीं है, औरतों को भी कोई गलती नहीं है, वो खुद नहीं डिसाइड कर सकते कि हमको कौन सा स्पर्म देना है। Okay, so this indicates that the sex of a child depends on the type of sperm fertilizing the egg. कौन सा स्पर्म हमारे एग को फर्टिलाइज कर रहा है, ये वाला स्पर्म एग को फर्टिलाइज कर रहा है कि ये वाला स्पर्म एग को फर्टिलाइज कर रहा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो चाइल्ड है वो क्या होगा। Okay, and hence the father is responsible for the determination of sex of the child and not the mother. तो यहाँ से अब आपको कंक्लूजन पता चल गया कि बच्चे का जो सेक्स होता है, बच्चा लड़का पैदा हो रहा है कि लड़की पैदा हो रही है, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, it all depends upon the father and not on the mother. अब आप एजुकेटेड हो, आपको ये चीज़ अच्छे से समझनी है और आगे जाके फ्यूचर में इस चीज़ को याद रखना है ताकि आप किसी के बीच में डिस्क्रिमिनेशन ना कर सको। Okay, because as students, as responsible citizens of our country, it is our responsibility कि हम अवेयरनेस बढ़ाएं लोगों के बीच में। Okay, due to lack of knowledge women are often blamed for giving birth to female child. और वही जो मैं आपको पहले बता रही थी कि लोगों को ये लॉजिक नहीं पता है, इस वजह से वो सारा ब्लेम किस पर डाल देते हैं, फीमेल्स पर डाल देते हैं कि तुम लड़का पैदा नहीं कर सकती। एक्चुअली ब्लेम करना ही क्यों है, लोगों को बच्चे नहीं होते हैं तो वो बिना बच्चे के तरस जाते हैं, तुमको बच्चा हो रहा है तो उसमें भी तुम्हारी कंडीशन है कि तुमको लड़का चाहिए या लड़की चाहिए। This is very bad. See, a child is a gift of God, it is a gift of nature, humans are gift of nature. एक इंसान पैदा हो जाए वही बड़ी बात है, और एक्चुअली इतने ओवर पॉपुलेटेड कंट्री में तो पैदा भी नहीं करना चाहिए। It is so expensive to raise a child these days. So see, jokes apart, what is important to understand is the determination of the sex of the child depends upon the father, depends upon the sperm and not on the ovary or on the women. So this was about sex determination in human beings. ये आपको समझ में आया है?
पक्का अगर ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया है तो आपको sex determination in birds and sex determination in insect भी समझ में आएगा, हैप्लोडिप्लॉइड टाइप का। Sure, all right. So I hope आपको sex determination का जो फर्स्ट एग्जाम्पल है that is sex determination in human beings, ये अच्छे से समझ में आया होगा। मैं इस वीडियो को शॉर्ट रख रही हूँ ताकि आपका पहले बेसिक क्लियर हो जाए कि sex determination क्या होता है, उसके टाइप्स कैसे होते हैं और कैसे ह्यूमंस का sex determination पता किया जाता है। अगर आज का सेशन आपको समझ में आया है तभी आपको नेक्स्ट सेशंस अच्छे से समझ में आ जाएंगे और नेक्स्ट सेशन इतना ल-, मतलब हम नेक्स्ट सेशन फटाक से कंप्लीट कर देंगे। एंड डोंट वरी, ये चैप्टर बस ऑलमोस्ट खत्म ही होने वाला है। अब ज़्यादा से ज़्यादा दो वीडियोस बनेंगी या मैक्स टू मैक्स तीन वीडियोस बनेंगी इस चैप्टर के ऊपर और ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। अगर आज का सेशन आपको समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन पे अपने डाउट्स हो तो डाउट्स पूछ लेना और डाउट्स ना हो तो अप्रिसिएशन कमेंट कर देना। और जितना हो सके उतना, आपके एग्जाम्स आने वाले हैं, सेमेस्टर बहुत से कॉलेजेस में यूनिट टेस्ट स्टार्ट होने वाले हैं, आपके बहुत सारे फ्रेंड्स गांव में होंगे या अब तक अफोर्ड नहीं कर पा रहे होंगे इंटरनेट फैसिलिटी, तो अब उनको शेयर कीजिए अपने कॉलेज स्टेटस पे, अपने कॉलेज ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, क्लासेस के ग्रुप में। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये चैप्टर्स के बारे में पता चल सके और उनका भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। Let's study together, let's grow together, let's keep people aware together. So आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर देना और अब तक अगर लाइव सब्सक्रिप्शन पैकेज ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन चेक करो, वहाँ पर हमने लिंक दी हुई है उस वीडियो की जो दिवाली सरप्राइज स्पेशल ऑफर है, वो वीडियो देखो और अपने आप को सब्सक्राइब कर लो, अपने आप को एनरोल कर लो हमारे लाइव सेशंस के लिए। तब तक के लिए बने रहो GYAN LAB चैनल के साथ। मिलते हैं जल्दी। Thank you, see you soon.